नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए जानते हैं आज हम सभी कान का बहना रोग के रामबाण घरेलू उपायों के बारे में। इसके सबसे पहले कारणों को जानेंगे कि क्यों होता है ऐसा। जी हाँ, कान में खुजली होने या कान में से मैल निकालने के लिए कान में तिल्ली या कोई और चीज़ से कान को खुजलाने के कारण कान में जख्म बन जाता है। जख्म की वजह से कान में सूजन आ जाती है और उसके फूटने पर उसमें से मवाद बहने लगता है। कभी-कभी कान में चोट लग जाने की वजह से भी कान में से मवाद बहने लगता है। कई अनुभवियों और चिकित्सकों के मुताबिक वात यानी कि गैस रोग के कारण भी कान में मवाद बहने लगता है। जब पित्त के रोग के कारण कान में से मवाद बहता है तो उसका रंग पीला होता है। कफ यानी कि बलगम के कारण कान में बहुत तेज खुजली होती है और उसके अंदर से सफ़ेद रंग का गाढ़ा मवाद बहता है। पहला प्रयोग अब जान लीजिए इसके लिए, यानी कि आइए इलाजों के बारे में अब जानते हैं। फुलाए हुए सुहागे को पीस करके कान में डालकर ऊपर से नींबू के रस की कुछ बूंदें डालने से मवाद निकलना बंद हो जाता है। इसके अलावा मवाद यदि सर्दी से हो रहा है तो सर्दी मिटाने के उपाय करें। साथ में सारीवादी वटी एक से तीन गोली दिन में दो बार एवं त्रिफला गूगल एक से तीन गोली दिन में तीन बार सेवन करना चाहिए, इससे लाभ होता है। इसके अलावा ये दूसरा प्रयोग जानते हैं। शुद्ध सरसों या तिल के तेल में लहसुन की कलियों को पका करके एक से दो बूंद सुबह शाम कान में डालने से फ़ायदा होता है। तीसरा प्रयोग है गौमूत्र की दो से चार बूंद सुबह शाम कान में डालने से काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके अलावा आइए जानते हैं औषधियों से उपचार कैसे करेंगे। नीम से, जी हाँ, नीम के तेल में शहद मिलाकर के रुई के फोहे पर इसे लगाएं, फिर कान को साफ करके इसके अंदर फोहे को लगाएं, इससे मवाद बहना ठीक हो जाता है। नीम के तेल को रुई के फाहे से कान में लगाने से मवाद बहना ठीक हो जाता है। नीम की पत्तियों को पानी में डालकर उबालकर छान लें। इस पानी से कान को अच्छी तरह से साफ करके रोज़ाना ताज़े प्याज का रस बूंद बूंद करके डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। मानकंद, जी हाँ, मानकंद यानी कि मानकचू, इसके फल को भूनकर उसका रस निकाल लें। इस रस की दो से तीन बूंदें रोज़ाना कान में डालने से लाभ मिलता है। इसके अलावा तिल, 10 मिलीलीटर तिल के तेल और 40 मिलीलीटर हुलहुल के रस को एक साथ मिलाकर आग पर पकाने के लिए रख दें। पकने के बाद जब बस तेल ही बाकी रह जाए तो इसे आग पर से उतार कर छान लें। इस तेल को कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। जूही, जूही के पत्तों को पका करके बनाए हुए तेल की दो से चार बूंदें कान में डालने से लाभ मिलता है। माजू फल, पाँच ग्राम माजू फल को पीसकर और कपड़े में छान करके 50 मिलीलीटर शराब में मिला लें। इसकी दो दो बूंदें कान को साफ करके सुबह शाम डालने से मवाद बहना बंद हो जाता है। माजू फल को बारीक पीसकर सिरके में डालकर उबाल लें। उबलने के बाद इसे छान कर कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा हल्दी, जी हाँ, तीन ग्राम हल्दी, दस ग्राम नीम के पत्तों का चूर्ण और दस ग्राम लहसुन की कलियों को 200 मिलीलीटर सरसों के तेल में डालकर पका लें। इस तेल को बूंद बूंद करके कान में डालने से कान में से मवाद का बहना ठीक हो जाता है। 10 ग्राम हल्दी और 200 ग्राम फिटकिरी का बारीक चूर्ण बना लें। फिर कान को साफ करके यह चूर्ण रोजाना दो से तीन बार डालने से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा प्याज, सफ़ेद प्याज को गर्म करके यानी कि गर्म राख के अंदर दबा करके रखना है आपको। कुछ समय बाद उस प्याज को निकाल कर उसका रस निकाल लेना है। इस रस को बूंद बूंद करके कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। प्याज के रस को थोड़ा सा गर्म करके उसकी पाँच से सात बूंदें कान में डालने से कान दर्द में लाभ होता है। कान से मवाद बहना और बहरेपन का रोग भी ठीक हो जाता है इससे। इसके अलावा बछिया, जी हाँ, कान में से अगर मवाद बहता हो तो कान के अंदर बछिया का ताज़ा झरण यानी कि मूत्र डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा फिटकिरी, भुनी हुई 10 ग्राम फिटकिरी और 1 ग्राम हल्दी को पीसकर बारीक चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को थोड़ा सा कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। फिटकिरी के पानी से कान को धोने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा दूब, हरी दूब घास के रस को छान करके दो से तीन बूंद रोजाना तीन से चार बार कान में डालने से मवाद बहना और बहरापन ठीक हो जाता है। इसके अलावा है कायफल। कायफल को पका करके तेल बना लें। इस तेल को तीन से चार बार कान में डालने से कान के रोगों में लाभ होता है। यह दवाई कान में डालने से पहले कान को अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। इसके अलावा चमेली, 500 मिलीलीटर चमेली के पत्तों के रस को 100 मिलीलीटर तिल के तेल में मिला करके पकाने के लिए आग पर रख दें। जब पकने पर रस बिल्कुल जल जाए तो बचे हुए तेल को छान करके शीशी में भर कर रख लें। इस तेल को बूंद बूंद करके कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा निर्गुंडी, निर्गुंडी के तेल की दो दो बूंदें कान में डालने से कान में से मवाद बहने के रोग से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा जामुन, जामुन और आम के मुलायम हरे पत्तों के रस में शहद मिला करके बूंद बूंद करके कान में डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। आम, पंद्रह पंद्रह ग्राम आम और जामुन के पत्ते, मुलहठी और वट वृक्ष के पेड़ के पत्तों को लेकर के 400 मिलीलीटर पानी में उबाल कर काढ़ा बना लें। उबलने के बाद जब करीब 45 मिलीलीटर काढ़ा बाकी रह जाए तो उसे 100 मिलीलीटर सरसों के तेल में मिला करके पका लें। इस तेल को छान करके बूंद बूंद करके कान में डालने से कान में से मवाद बहना ठीक हो जाता है। कत्था, कान को अच्छी तरह से साफ कर लें, फिर कत्थे को पानी में मिला करके गुनगुना करके बूंद बूंद करके कान में डालने या कत्थे का चूर्ण कान में डालने से कान में से मवाद का बहना ठीक हो जाता है। इसके अलावा बच 10 ग्राम बच के चूर्ण को 50 मिलीलीटर तिल के तेल में डाल करके पका लें, फिर उसमें तीन ग्राम कपूर मिला करके छान कर रख लें। इस तेल को बूंद बूंद करके कान में डालने से कान का दर्द तथा मवाद आना बंद हो जाता है। इसके अलावा दारू हल्दी, दारू हल्दी के बारीक चूर्ण को कान में रोजाना थोड़ा थोड़ा डालने से कान में से मवाद बहना बंद हो जाता है। इसके अलावा आप शहद के प्रयोग से भी कान को स्वस्थ रख सकते हैं। शहद और नीम के गोंद को बराबर मात्रा में एक साथ मिला करके कान में आपको डालना है, इससे काफ़ी लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी वो जानकारी जिसके सहारे आप अपने कान के बहने के रोग को दूर भगा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।